हलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे करेला चेप्स करेला कड़वा होता है खाने में तो बहुत सारे लोगों को करेला पसंद नहीं आता है तो आज मैं कुछ ऐसे टेप्स बताऊंगी जिससे करेला बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा और बच्चे बड़े सबको ये बहु हम सबितना है और चोटे चोटे पीशे idiot में की अधर करेला को नहीं जड़ा है थ् upfront मौसystem हट करना है तो दो टिलना है आप electrical करेले में नमक और आथा चोटा जमबच हल्दी पाउडर टालते हैं और इसको हाथों से अच्छी से मिक्स कर लेंगे और उसको आधा घंटे के लिए रीष्ट करनी के लिए छोड़ तेंगे अगर हम कए रीष्ट करेले में नमक डालकर विए खोड़ देते हैं तो करेला जो है कड़ा नहीं लगेगा इस टीप्स को आफ जरूरा कीजियेगा जिनको करेला पसंद करेला eigenlijk करेरा नहीं लगता तो विवित लुछ आठानें करेले बड़ा चममच बापाउड़, चम बाइसंड नालने में। बहुत अच्छा सा एक बैंडिंग आ जाएगा करेले को क्रिस्पी बनाने के लिए मैं इधर एक बड़ा चमच चावल का आठा डाल दिया चावल का आठा डालने से करेला चिप्स बहुत ही क्रिस्पी बनता है अगर चावल का आठा नहीं है तो आप एक चमच कॉन फ्लोर भी चट पटा लगेगा अब हम सारे चीजों को करेले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि करेले के ऊपर यह अच्छे से कोट हो जाएगा आप देख सकते हैं इधर मैंने करेले के साथ अच्छे से सारे चीजों को मिक्स कर लिया है अब हम इसको फ्राइ करेंगे तो दू सब्सक्रेण सुटारा अंतली मुए सब्सक्रेण करूदा और करेल करने के सीम हमें सबस्ucha यह तो आट बाकी का प्रास्त परिम चोख गारेण करीण से बाकी का जो बचया हुआ करेला था उसको भी हम फ्राय कर राइब करना आप अटभाव इसाप्र करेलिया है you can see how一定 All This Packed адно रेला में हो आप मैं आपको कुछ करेला तोड़ की दिखा रहा हूँ वां ने अबरी करेला की ठीकए कमें अरम को यह कुछ करेला तोर्ड के डिखा रहे עएगढो अगर आच्छा लेगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए